आज अगर Manipur में हो रहा है तो ज़रूरी बात है, अगर उन लोगों को कोई सज़ा नहीं मिलेगी तो देश के अगले भागों में भी ऐसा हो सकता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नारा दिया, लेकिन अब उस नारे का फ़ायदा क्या है?
क्या घर से बाहर निकलते हुए डर लगता है?
डर तो लगता है, क्योंकि हमारे पेरेंट्स जो हैं वो सब ये जब सब देखेंगे तो उनके भी तो दिल में एक डर होता है ना, हम भी तो एक लड़कियां ही हैं ना। वो ये सोचते हैं कि आज इनके साथ हुआ है, कल शायद हमारे साथ ये हो।
सुप्रीम कोर्ट के दबाव में इसने बोला है। ये सब प्लानिंग है और ये भ्रष्ट सरकार है, इस सरकार को इस दुनिया से, हिंदुस्तान से जाना ही जाना चाहिए।
तो अभी घर के अंदर भी लोग सुरक्षित नहीं है, ऐसा ही एक माहौल पूरे देश के अंदर बनाया गया है ये बीजेपी शासन के अंदर में।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. अभी हम मौजूद हैं दिल्ली के Jantar Mantar पर, जहां पर Manipur को लेकर जो जो भी पिछले दिनों में तस्वीरें आई Manipur से, उसको लेकर लोगों में आक्रोश है और उसी के वही आक्रोश दिखाने के लिए लोग Jantar Mantar पर इकट्ठा हुए हैं, आंदोलन कर रहे हैं, लगातार जो है अपनी बातों को रख रहे हैं सरकार के खिलाफ। हमारे साथ अभी मौजूद हैं कुछ लड़कियां मौजूद हैं, क्योंकि जो वीडियो जो घटना सामने आई है, जाहिर तौर पर एक दिमागी असर, दिमाग पर क्या असर छोड़ता है, ये हम लड़कियों से जानना चाहेंगे। वो वीडियो देखने के बाद, जो भी वीडियो सामने आई है, उसके बाद आपने वो किस तरीके से तरीके से देखा, आपके दिमाग पे जो है वो क्या असर हुआ?
पहले तो जो कुछ भी हो रहा है वो सब सही नहीं है। लड़कियों के साथ पहले आप लड़कियों को इतना आगे बढ़ाते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ, आपने वो नारा दिया, हमारी गवर्नमेंट ने पहले बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नारा दिया, लेकिन अब उस नारे का फ़ायदा क्या है आप ये बताएं। जब अगर आपको कोई भी हिंसा होती है तो वहाँ पर क्या होता है, लड़कियों को और महिलाओं को और बच्चों को फोर्स किया जाता है,
खासकर महिलाओं को ही टारगेट किया जाता है और बच्चों को।
महिलाओं को और बच्चों को ज़्यादातर टारगेट किया जाता है।
हाँ,
और Manipur में भी अभी ऐसे ही हो रहा है। तो अगर आप हमारी गवर्नमेंट पहले ये नारा देती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो फिर ऐसा हमारे साथ क्यों होता है? और अगर हमारी गवर्नमेंट को ये नारा जब संग नारा पूरा ही नहीं करना था तो वो लोग हमारे साथ ऐसा कर क्यों रहे हैं?
धोखेबाजी कर रहे हैं एक तरीके से। चुनाव आता है तो नारेबाजी देते हैं बेटियों के लिए, लेकिन जब चुनाव जीत जाते हैं, सत्ता में आ जाने के बाद कोई मतलब नहीं है। इतना कुछ हो गया लेकिन उसके बावजूद, अच्छा, सरकार ने एक और बयान दिया कि ऐ, ऐसे एक वीडियो सामने आया है, लेकिन हुआ ऐसे सौ से ज़्यादा ऐसी महिलाएं हैं जिनके साथ ऐसा कुछ हुआ है।
तो सर अगर सौ के सौ से ज़्यादा के साथ ऐसा हुआ है और वीडियो सामने नहीं आई है तो सरकार को उनका वो करना चाहिए ना, उनको PROTEST करनी चाहिए, उनको सपोर्ट करना चाहिए। लोग ज़्यादातर ये रिपोर्ट्स इसलिए नहीं लिखवाते, कुछ लोग होते हैं जिनकी कोई प्रॉब्लम्स होती हैं, लोग होते हैं घर की बात घर में रहनी चाहिए, तो इसलिए प्रॉब्लम्स की वजह से लोग नहीं बताते, लेकिन सरकार को उस, उस पर एक्शन लेना चाहिए। अगर आज ऐसा हो रहा है, आज अगर Manipur में हो रहा है तो ज़रूरी बात है अगर उन लोगों को कोई सज़ा नहीं मिलेगी तो देश के अगले भागों में भी ऐसा हो सकता है। तो क्या सरकार तब भी यही कहेगी कि ये सिर्फ बहुत लड़कियों के साथ हुआ है? तो सरकार को कुछ ना कुछ एक्शन तो लेना पड़ेगा। अगर सरकार निर्भया के साथ जो हुआ था उसके बाद कोई ना कोई तभी एक्शन लेती तो आज और जो लड़कियां हैं वो शायद अपने घर में सही सलामत होती। अगर सरकार उस वक्त एक्शन लेती तो शायद आज जो लड़कियां बाद में हमारे जो जिन्हें हमने बाद में खोया शायद वो हमारे साथ होती।
एक सवाल आता है जहन में कि ये सब कुछ देखने के बाद क्या घर से बाहर निकलते हुए डर लगता है?
डर तो लगता है क्योंकि हमारे पेरेंट्स जो हैं वो सब ये जब सब देखेंगे तो उनके भी तो दिल में एक डर होता है ना, हम भी तो एक लड़कियां ही हैं ना। वो ये सोचते हैं कि आज इनके साथ हुआ है कल शायद हमारे साथ ये हो, तो इसलिए थोड़ा डर लगता है इन सब चीज़ों को देखने के बाद।
साफ तौर पर ये सरकार के ऊपर एक तमाचा है, क्योंकि जो सरकार ये वादे करती है कि लड़कियां सेफ है, वही लड़कियां बता रही हैं कि नहीं, सेफ नहीं है और डर जो है वो बना हुआ है। आप क्या कुछ कहना चाहेंगी, क्या ये तस्वीर देखने के बाद क्या कुछ असर हुआ दिमाग पर, मन पर, कैसा महसूस हुआ?
जहाँ तक कि मुझे लगता है कि वो लड़की को बहुत बुरा लगता होगा कि उनके साथ जैसे अभी वो किस कंडीशन में होंगी, अभी उनके बारे में लोग सोच नहीं रहे, बल्कि सब अपना पार्टियों को पार्टियों को वो करना चाहते हैं एक दूसरे के खिलाफ।
उनकी जो है हालात समझने की जगह जो है राजनीति की जा रही है, आप यही कहना चाह रही हैं?
यस, यही किया जा रहा है।
एक दूसरे पर जो है आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं। अच्छा, प्रधानमंत्री ने कहा है कि जो है ये देखने के बाद, ये जानने के बाद उनका मन रो पड़ा है, इस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी, लेकिन जो है एक्शन बहुत जो होना चाहिए वो होता हुआ नहीं दिख रहा।
नहीं, ये नहीं होता हुआ दिख रहा है अभी जो Manipur में होना चाहिए, बट थोड़ा सपोर्ट करना चाहिए ना।
जो गला जो है वो रुंधा हुआ है, क्या कुछ कहने के लिए आ, मन में जो है बातें तो बहुत है लेकिन बातें निकल कर बाहर नहीं आ पा रही हैं। जो कुछ भी Manipur से तस्वीरें आई उस
ये बहुत शर्मनाक और बहुत दुखदाई घटनाएं हैं इस देश के लिए। नौजवानों को रोटी रोजी से भटकाने के लिए ये सब व्यवस्था प्लानिंग है वहाँ की लोकल सरकार और केंद्र सरकार, जबकि एक ही की सरकार है, फिर वहाँ ऐसी सब व्यवस्था है, तो ये बहुत ही दुखदाई और कष्टदायी है। वो सिर्फ हमें रोटी रोजी से हटाने का एक षड्यंत्र है। और वहाँ की महिलाओं पे जो ये घटना हुई है, इसके लिए मेरी ज़ुबान से कोई ऐसे शब्द नहीं निकल पा रहे, मैं अंदर से बहुत तकलीफ़ में हूँ, तो मैं क्या कहूँ। तो मैं ये चा कहना चाहता हूँ कि ये जो भ्रष्ट सरकार है, इसको ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए जिसमें कि अल्पसंख्यक महिलाएं, कमज़ोर वर्ग, इनके हित में काम होनी चाहिए।
जो कि
प्रधानमंत्री ने कहा है कि ये जानने के बाद मन रो पड़ा है, इस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
नहीं नहीं ये प्रधानमंत्री दिखाओ, जब सुप्रीम कोर्ट ने दबाव डाला है तब इसने एक मिनट के लिए भाषण दिया है, एक मिनट भी पूरा नहीं, छब्बीस सत्ताईस सेकंड।
हाँ, क्या ये कहा जा सकता है कि ये इसके पीछे इसके पीछे जो चुप्पी तोड़ने का भी एक जो कारण है वो सुप्रीम कोर्ट है?
हाँ, सुप्रीम कोर्ट का दबाव है, सुप्रीम कोर्ट के दबाव में आकर के इसने एक दो शब्द बोला, वो भी पूरी बात नहीं, उसने भी घोच पच करके उसने कभी यहाँ की वहाँ की बात कर दिया, जबकि उसकी पूरी बात वहाँ Manipur के संबंध में होनी चाहिए। चौहत्तर पचहत्तर दिन के बाद इसने हल्की सी, वो भी सुप्रीम कोर्ट के दबाव में इसने बोला है। ये सब प्लानिंग है और ये भ्रष्ट सरकार है, इस सरकार को इस दुनिया से, हिंदुस्तान से जाना ही जाना चाहिए। ऐसी गंदी सरकार नहीं आनी चाहिए दोबारा। और मैं वहाँ की जनता के तरफ से मैं सभी जनता को अपील करता हूँ, सभी हिंदुस्तान की जनता को अपील करता हूँ कि
लेकिन जनता कह रही है कि खुशहाली है, अच्छे दिन है।
नहीं नहीं, ये अच्छे दिन नहीं, ये बहुत बहुत तकलीफ दिन है। मैं चौहत्तर साल का हूँ, चौहत्तर साल में ऐसा दुनिया में नहीं आया, ऐसी सरकार, भ्रष्ट सरकार ऐसी होनी नहीं चाहिए। बहुत महिलाओं के ऊपर ज़्यादा कष्ट का हुए, ये सरकार सही नहीं है, इस सरकार को जाना चाहिए।
कहते हैं कि महिलाओं के लिए यही सरकार सबसे सुरक्षित सरकार।
नहीं नहीं, बिल्कुल भ्रष्ट सरकार है, इस सरकार को यहाँ से जाना ही चाहिए। इसने तो बेटी पढ़ाओ और बेटी को आप क्या कहूँ, शब्द मुझे नहीं आ, लगता है। ये बहुत बुरी सरकार है, इसको जाना चाहिए दुनिया से, इसको हिंदुस्तान से जाना चाहिए।
अच्छा, इसको हटा के किसको लाना चाहेंगे आप?
नहीं, अच्छी सरकार वैसे एक बार फिलहाल अभी की जो परिस्थिति है इसमें, हालांकि मैं उस पार्टी को बिलोंग नहीं करता, लेकिन फ़िलहाल जो है ना CONGRESS सही चल चल रही है अभी जो है। राहुल राहुल नहीं, लेकिन लेकिन ये हाल नहीं थी, ये हाल नहीं थी।
CONGRESS के राज्य में भी तो हो रहे हैं, राजस्थान में CONGRESS की सरकार है। सुनिए, CONGRESS की सरकार है राजस्थान में और आए दिन ऐसी खबरें आ रही हैं और भी कई जगहों से आ रही।
नहीं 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 नहीं, इतना नहीं है, इतना भ्रष्ट नहीं है, इतना भ्रष्ट नहीं है। पिछली सरकार फिर भी किसी हद तक गरीबों को, कमज़ोरों को, अल्पसंख्यकों को, महिलाओं को बहुत इज्जत देती थी। हर हर सरकार में पांच उंगली बराबर नहीं है, लेकिन फिर भी ये सरकार तो बहुत बेकार है। वर्तमान सरकार जो है, MODI सरकार है, बहुत बेकार है। इसको सारी दुनिया थू थू कर रही है। बेशर्म लोग हैं ये, घटिया माइंड के लोग हैं।
इस सरकार ने लोगों को, झुग्गी वालों को घर दिया है, पक्का मकान दिया है, आ, आयुष्मान योजना, बीमारी हो तकलीफ के लिए।
नहीं, वो दिखावा है, ये सब दिखावा है। ज़मीन स्तर पे कहीं कुछ नहीं है। ज़मीन स्तर, चूँकि मैं देहात का रहने वाला हूँ, दिल्ली में काफ़ी टाइम से हूँ, लेकिन ये सब दिखावा है। सौ पीस, पाँच दस आदमी को सौ पीस के लिए खड़ा कर देते हैं, बाकी सब सब बिल्कुल वो वही वाहवाही करता है जिसके बैंक खाते में उसके पैसे आ रहे हैं सरकार की तरफ से गुप्त रूप से, वही वाह वाह कर रहा है। बाकी सब ये सरकार नहीं चलनी चाहिए ऐसी सरकार।
साफ तौर पर ये जो है जनता की राय है, इनका कहना है कि कुछ नहीं किया है इन्होंने। और भी लोगों से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि उनका क्या कुछ कहना है। Manipur में जो महिलाओं के साथ घटना हुई, आप भी एक महिला हैं, एक महिला होने के नाते ये जो कितना पीड़ादायक और जो मानसिक तनाव जो है मस्तिष्क पर इसका कितना असर हुआ?
देखिए, ये जो घटना हुआ है ऐसा ऐसे अलग घटनाएं भी वहाँ पे भी हुआ होगा, क्योंकि हमेशा जब भी दंगे होते हैं यही होता है, महिलाओं के साथ में उनको एक जो है अपनी उसका निशाना लगाते हैं और महिलाओं की जो उनको बलात्कार किया जाता है, उनके ऊपर में हिंसा किया जाता है। और ये जो है, ये जो घटना ये हमें सुनने को आता था, लेकिन ऐसे ही एक घटना हमारे आंखों के सामने में आया है, तो ये तो पूरे देश के लिए इतना शर्मनाक है, जो दिनों तक जो है कोई भी किसी का भी अपना जो है ये थोड़ा सा भी संवेदनशील जो भी है वो सो नहीं सकते। ऐसा खतरनाक जो है घटना हो रहा है। उसमें सबसे खतरनाक यही है, ये किया भी गया है कि वही गांव के लोगों ने, तो ये कैसा किया जा सकता है? कल तक मेरे पड़ोसी है और कल तक दूसरे समुदाय का है, हम साथ में रहते थे, और आज दंगे में ये हो रहा है। बलात्कार करने का जो मानसिकता पैदा किया जा रहा है, ये हैवानियत हमारे जनता के अंदर में बोया जा रहा है, बढ़ाया जा रहा है, वो हमारे लिए एक इंसान होने के नाते और ज़्यादा एक दर्दनाक चीज़ है।
मैंने बच्चों से बात की, बच्चों का साफ तौर पर कहना है कि ये देखने के बाद, जानने के बाद हमारे माता पिता भी डरे हुए हैं, जो हमारे मन में भी एक डर हो रहा है घर से बाहर निकलते हुए, असर बुरा पड़ रहा है इसका।
देखिए, घर के बाहर जाने वाले एक बात है, घर के अंदर में ये दंगे किए हुए हैं। जो दिल्ली के दंगे में भी देखो और गुजरात के दंगे में देखो, कहीं पे भी दंगा हुआ है तो वैसे ही घर के अंदर में कहाँ सुरक्षित है? घर के अंदर में एक जो है आपका जो सैनिक का जो बीवी को जलाया गया है, तो घर के अंदर हम कहाँ सुरक्षित है? तो अभी घर के अंदर भी लोग सुरक्षित नहीं है। ऐसा ही एक माहौल पूरे देश के अंदर बनाया गया है ये बीजेपी शासन के अंदर में। तो इसके खिलाफ में हम लोग एक दूसरे से तो कहाँ भागेंगे? तो हमें एक दूसरे का सहायता के लिए खड़े होना चाहिए, एक दूसरे को इकट्ठा करना चाहिए, उनके अंदर में जो नफरत बोया गया है उसको निकाल देना चाहिए, और ये जो करवाया जा रहे हैं उनका क्या तात्पर्य है उसको बेनकाब करके जनता की एकता कायम करना चाहिए। उसी के लिए हम आज सड़क पे हैं।
बीजेपी की बात कर रहे हैं, बीजेपी ही ने ही नारा देती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हमारे राज्य में बेटियां सबसे सुरक्षित हैं, उन्हीं के राज्य में ऐसी तस्वीरें आ रही हैं।
यही Jantar Mantar में एक महीना पहले ही जो ये देश की जो शान बने हुए हैं पहलवान हैं, और उनकी जो है अभी भी एम पी है, अभी भी सदन में ये आ रहे हैं, उसका अरेस्ट भी कहीं किया नहीं गया है। ऐसे लोगों को पनाह देने वाले जो बी जे पी है उनके नाम में यह बोलना भी शर्म की बात है कि उसके बारे में, उस पार्टी के बारे में और उसका महिला नीति के बारे में बोलना ही मैं समझती हूँ हमारे लिए शर्म की बात है कि ऐसा जो बेशरम जो पार्टी है, ऐसे जो दरिंदों को पनाह देते हैं, ऐसे क्रिमिनल्स को पनाह देते हैं, और अभी भी जो दंगे करवाने के लिए Manipur के अंदर ऐलान करने वाले उसके पार्टी के अंदर में है, जो व्हाट्सएप में, Twiter में ये सारे ऐलान करते हैं, जो हो रहा है वो अच्छा है ये ऐलान करते हैं, ऐसे लोगों को अपने पार्टी के अंदर में रखने वाले ये पार्टी है, क्योंकि यही खुद ये करवा रहे हैं।
क्या MODI ने कहा कि मन दुख रहा है, कार्रवाई की जाएगी, तो क्या उनके पीछे जो इन्होंने बोला है उसके पीछे भी चीफ जस्टिस ऑफ INDIA का हाथ है, वरना वो इस वक्त भी वो चुप ही रहते?
ये तो देश के सामने आ ही चुका है कि इसका बोलने की भी कोई ज़रूरत नहीं, जनता के सामने में आया है। कब तक वो चुप रहा, क्या बोला, और बोला तो भी क्या बोला, बोला तो भी बोला कि तुम भी करवा रहे हैं और हमारे शासन में भी तुम्हारी, ये कोई प्रधानमंत्री का लायक कोई शब्द है कि ये देश के अंदर कोई भी हो, आओ हम मिलके ये महिलाओं के ऊपर अत्याचार को रोके, ये शब्द मुंह से निकलना चाहिए। वो बोल रहे हैं कि तुम्हारे शासन में ये हो रहा है, हमारे शासन में ये हो रहा है, चार कम है पांच बढ़ा है और कितना हुआ है, इसी का भी हिसाब देते फिरेंगे कि ये देश की प्रधानमंत्री बोलने की लायक नहीं रहा।
तो ये साफ तौर पर आपने सुना कि महिलाओं में गुस्सा है, क्योंकि जो महिलाओं के साथ जो ये तस्वीरें निकल कर आई साफ तौर पर वो तो दुखी करने वाला है और इसको लेकर आम तौर पर हर भारतवासी में गुस्सा है और सब अलग अलग तरीके से अपनी गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। कैमरामैन तौहीद के साथ ब्यूटी गिरी।